jharkhand polytechnic entrance exam 2023 के जितने भी स्टूडेंट दिए हैं, उनका नंबर 10 आ रहा हो या 20 नंबर आ रखा हो या 30 नंबर आ रहा है या 40 नंबर, 50 नंबर या 150 में 150 नंबर आ रहा है, तो वह सभी स्टूडेंट को कौन सा कॉलेज मिलने वाला है, आज की इस वीडियो में पूरे डिटेल्स में बातें करने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को एक चीज़ जानना होगा कि झारखंड पॉलिटेक्निक में टोटल कॉलेज कितने हैं, टोटल कॉलेज कितने हैं। एक चीज़ आप सभी को बता दें, कहीं भी किसी भी स्टेट में जैसे ही आप जाएंगे तो वहाँ तीन तरह के government polytechnic college, aided government polytechnic college, एक प्राइवेट पॉलिटेक्निक कॉलेज होते हैं। तो total government polytechnic, aided polytechnic और प्राइवेट पॉलिटेक्निक कॉलेज झारखंड में कितना है, तो वह समथिंग 40 से 50 कॉलेज है झारखंड में, जो कि 18 से 20 के आसपास गवर्नमेंट है एडेड के साथ, और प्राइवेट जो है वो 20 है। तो वही 40 से 50 के बीच में private polytechnic college, aided polytechnic college और गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज झारखंड में है। ये चीज़ आप सभी को जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है ताकि आप सभी सीट को एनालाइज कर सके। उसके बाद आप सभी को ये जानना ज़रूरी है कि गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में टोटल सीटें कितना है। तो टोटल सीटें जो है वो झारखंड पॉलिटेक्निक में 5000 के आसपास है, ठीक है, एडेड उडेड के लेकर, ठीक है। अब आप सभी को मैं बता दूं कि कितना कितना नंबर अगर आप सभी का आ रहा है तो आप सभी को कौन कौन से कॉलेज में मिलेगा। और एक चीज़ मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में और थंबनेल में भी बताया है कि 10 नंबर वाले स्टूडेंट को भी मिलेंगे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज। कैसे मिलेगा वो भी तरीका इस वीडियो में बताएंगे ताकि आप सभी अच्छे से प्रोसेस को समझेंगे और उसको अप्लाई करेंगे। 10 नंबर, 20 नंबर, 40 नंबर, 50 नंबर वालों के भी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज मिला है और इस बार भी मिलेगा, उसका प्रोसेस और प्रक्रिया को समझेंगे। सबसे पहले आप सभी को बता दें, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए वैसे स्टूडेंट जिनका 70 से ऊपर नंबर आ रहा है, 70 नंबर से अगर वह स्टूडेंट जिनका general, OBC, SC, ST, EWS category से बिलोंग कर रहे हैं, 70 नंबर से ऊपर आ रहे हैं, तो वह सभी स्टूडेंट को टॉप फाइव, टॉप वन से टॉप फाइव के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। 70 नंबर से ऊपर लाने वाले सभी विद्यार्थी को टॉप वन से टॉप फाइव के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में किसी भी ब्रांच में एडमिशन मिल जाएगा। वही बात किया जाए कि अगर 50 से 70 के बीच में बात किया जाए, 50 नंबर से 70 नंबर के बीच में जितने भी स्टूडेंट ला रहे हैं वह सभी स्टूडेंट को टॉप 10 के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में, झारखंड के top 10 government polytechnic college में एडमिशन मिल जाएगा। 50 नंबर से ऊपर ला रहे हैं, जितना भी नंबर उनका आए तो वह सभी स्टूडेंट को टॉप 10 के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन जो है उनको मिल जाएगा। बात किया जाए यहाँ पर कि 30 नंबर से ऊपर लाने वाले स्टूडेंट, 30 नंबर से ऊपर लाने वाले स्टूडेंट को झारखंड के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में top ten, top five, top fifteen, top twenty के गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में उनका जो है हंड्रेड परसेंट एडमिशन मिल जाएगा। ये है तीस नंबर से ऊपर लेकर आने वाले स्टूडेंट को। यूँ कहें कि डेढ़ सौ नंबर में अगर तीस नंबर स्टूडेंट जिन्होंने भी लाया है वह सभी स्टूडेंट का जो है हंड्रेड परसेंट एडमिशन हो जाएगा। अब आप सभी का एक चीज़ डाउट आ रहा होगा कि सर आपने थंबनेल में जो लिखा है दस नंबर का, तो क्या दस नंबर वालों के भी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज मिल जाएगा? तो एक चीज़ आप सभी को डायरेक्ट और क्लियर मेंशन कर दे दोस्तों, दस नंबर लाने वाले स्टूडेंट का जो रेशियो है, यहाँ पर टोटल गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज का सीट कितना है, पाँच हज़ार है। तो दस नंबर से ऊपर वाले स्टूडेंट तीस, चालीस, पचास, साठ, क्या ऐसा स्टूडेंट नहीं है जो पाँच हज़ार ऐसा स्टूडेंट जो चालीस पचास नंबर नहीं लाया होगा? डेफिनेटली ऐसा स्टूडेंट बहुत सारे होंगे जो पाँच हज़ार के नंबर स्टूडेंट की संख्या में चालीस नंबर पचास नंबर लाए होंगे। तो ऐसे जगह पर आप सभी का क्या करना होगा कि दस नंबर पर भी आप सभी को गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन मिल जाए। तो एक चीज़ मैं आप सभी को थोड़ा सा क्लियर और निष्पक्ष में बताऊं तो 10 नंबर वालों के स्टूडेंट को थोड़ा सा नहीं 99% जो है थोड़ा मुश्किल होता है, वही 25 नंबर 30 नंबर के स्टूडेंट की अपेक्षा में 10 नंबर में गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन मिलना थोड़ा मुश्किल होता है। वही यहाँ पर एडेड गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में 100% आप सभी का जो है वो एडमिशन मिल जाएगा। अब एडेड गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज के बारे में थोड़ा सा डिफिनेशन दे दें ताकि आप सभी को समझ में आ सके और आगे चलकर आप सभी एडेड के बारे में भी जान सकें। बेसिकली एडेड पॉलिटेक्निक कॉलेज होता क्या है? एडेड पॉलिटेक्निक कॉलेज जो होता है, जैसे कि एक गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में जितने फैसिलिटीज़ दी जाती है, जैसे कि सर्टिफिकेट पूरा का पूरा ओरिजिनल दी जाती है, उसी प्रकार यहाँ एडेड गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में जो है, एडेड का मतलब अर्ध सरकारी पॉलिटेक्निक होता है, अर्ध सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज होता है। तो अर्ध सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज में जो है आधा आप सभी का सरकारी रहेगा और आधा जो है वो प्राइवेट संस्था रहती है। तो आप सभी का जो डिग्री जो होती है वो आप सभी को पूरा खाकी डिग्री जो दिया जाता है वो एकदम पूरा ओरिजिनल डिग्री सरकारी सर्टिफिकेट दिया जाता है, लेकिन उसमें पैसा जो आप सभी का लगेगा वो प्राइवेट का पैसा लगेगा। मान लीजिए अगर आप सभी का सरकारी कॉलेज में तीस हज़ार में अगर तीन साल का आप सभी का कंप्लीट होता है तो वहीं आप सभी को यहाँ डेढ़ लाख के आसपास लगने वाला है। तो इसे हम अर्ध सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज कहते हैं। लेकिन यहाँ पर आप सभी का जो डिग्री है वो ओरिजिनल मिलने वाला है। डिग्री जो सेम जो वो टॉप फिफ्टीन के स्टूडेंट जो है टॉप पाँच हज़ार सीट के अंदर वाले को स्टूडेंट को जो सर्टिफिकेट मिलने वाला है वही सर्टिफिकेट आप सभी को यहाँ पर मिलने वाला है। तो आप सभी निश्चिंत रहेंगे। तो यही अगर आप सभी का दस नंबर, पाँच नंबर, पंद्रह नंबर, बीस नंबर आ रखा है तो आप सभी एडेड पॉलिटेक्निक कॉलेज की ओर जा सकते हैं, प्राइवेट पॉलिटेक्निक की कॉलेज की ओर जा सकते हैं। ठीक है, चलिए।